ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोद के पुत्र वैबव गहलोद के राजस्थान क्रिकेट संग के अध्यक्ष बनने के बाद से गहलोद विरोधी खेमा सक्रिय हो गया है आर्सिय अध्यक्ष का चुनाओ लड़ने से वंचित रहे कॉंग्रेस के दिगज नेता और पूर्व नेता पतिपक्ष रामेश्वर डूडी ने अब कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी वह पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाखात का समय मांगा है सूत्रों के अनुसार डूडी आर्सिय चुनाओ में खुद के साथ हुए घटनाकरम की पूरी जानकारी से आलाकमान को अवगत कराएंगे सूत्रों के मुताबिक रामेश्वर डूडी ने दो दिन पहले ही सोनिया गांधी और राहुल गांधी के कारियाले से मिलने के लिए समय मांगा है डूडी कॉंग्रेस अध्यक्ष एवं पूर्व अध्यक्ष को राजिस्थान की हकिकत बया करेंगे इस मामले में रामेश्वर डूडी का कहना है कि मैंने मुख्यमंतरी अशोक गहलोत को एक माह पहले ही मिलकर बता दिया था कि मैं आर्सिय के अध्यक्ष का चुनाव लड़ना चाहता हूँ और उस समय खुद गहलोत ने मुझे आर्सिय का चुनाव लड़ने के लिए कहा था लेकिन गहलोत ने धृत राष्ट्र बन कर पुत्र मोह में अपने बेटे वैभव गहलोत को मैदान में उतार दिया और सरकारी मशीनरी का पूरा दुरूपयो करते हुए मुझे और मेरे समर्थक जिला क्रिकेट संगो को चुनाव अधिकारी से अयोग गिखुशित कर दिया मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने चुनाव अधिकारी आरा रश्मी को अपने पुत्र वैभव के पक्ष में करने के लिए सरकार में उच्छिस्तर से मुख्य सचीव डीबी गुपता और सरकार के क्रुशिमंत्री लाल चंद कटारिया को जिम्मा सोपा गया अब रामेश्वर डूडी ने अपने समर्थकों के साथ मीटिंग करके ये तै किया है कि पहले पार्टी के अध्यक्ष सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मुलाकात करके उन्हें आर्सी के कटनाकरम से अवगत कराया जाएगा और तब भी सुनवाई नहीं हुई तो उसके बाद अगला कदम उठाया जाएगा वरिष्ट कॉंग्रेसी नेता डूडी ने कहा कि मैंने जाट नेता के रूप में 20 साल तक जाट समाज और किसानों के लिए संगर्ष किया है पिछले 5 साल विधान सबा में विपक्ष के नेता के रूप में मैंने किसानों की आवाज उठाई है अपनी ही पार्टी से नाराद चल रहे डूडी ने यहां तक कहा कि जो नेता आज राज कर रहे हैं वे 5 साल विधान सबा में आये भी नहीं थे मैंने भाजपा के खिलाफ संगर्ष किया और जैनता की आवाज उठाई थी। अब मेरे खिलाफ साजिश करते हुए विधानसभा अध्यक्ष डाक्र सीपी जोशी की शेह पर मुख्यमंत्री गहलोत ने अपने पुत्र वैभव को RCA अध्यक्षपद के लिए चिनाव मैदान म उन्होंने पहले मुझ से वादा किया था। प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद से मुख्यमंत्री अशोग गहलोत और प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष सचिन पाइलेट की बीच की अदावत किसी से छुपी नहीं है। अब RCA चुनाव को लेकर रामेश्व सौलंकी, दानिश अब्रा, पी-ार मीना और प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष गोपाल सिंग वसचीव प्रशांत शर्मा लगातार डूडी के संपन में है। इस सब के बीच अपने लंबे राजनितिक जीवर में अपनी छवी के प्रती एक्स्ट्रा सजग रहने वाले मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पुत्र वैभव गहलोत के RCA अध्यक्ष बनने के बाद किसी विवाद में नहीं पढ़ना चाहते। इसी के चलते सबसे पहले उन्होंने वैभव गहलोत को चैपुर में अलग घर में शिफ्ट कर दिया। दो दिन पहले जोधपुर में पत्रकारों से बात करते हुए गहलोत नहीं मीडिया से बातचीत में कहा था कि वैभव मेरे बेटे जरूर हैं लेकिन वे मेरे साथ नहीं रहते। विकराय के मकान में रहते हैं। राजनीती को लेकर मेरा उनसे कोई रिष्टा ना जोडा जाए। साथ ही रामेश्व डूडी की नाराजगी पर उन्होंने कहा कि डूडी मेरे बहुत करीब हैं। मगर अब परीब है या नहीं इसका पता नहीं।